नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पृथ्वीराज तृतीय के बारे में। तो पृथ्वीराज तृतीय को पृथ्वीराज चौहान या राय पिथौरा के नाम से भी जाना जाता है। ये चौहान वंश के राजा थे और इनका जन्म ग्यारह सौ छियासठ ईस्वी में गुजरात में हुआ था। इनके पिता का नाम था सोमेश्वर चौहान। ये चाहमास डायनेस्टी के किंग थे। जब 1177 ईस्वी में सोमेश्वर चौहान का मृत्यु हुई तो उस समय पृथ्वीराज चौहान सिर्फ 11 वर्ष के थे। उस समय उनको राजा बनाया गया। अर्ली एज में जब ये कम उम्र के थे तो इनकी माता इनके साथ राजगद्दी संभालती थी और उनको माता के सजेशन पे ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम देखते थे। राज चौहान को अपने अर्ली शासन काल में काफ़ी जीत मिली, जिसमें उन्होंने नागार्जुन का रिवोल्ट को शांत किया, भंडकाना में जीत मिली और जेजा कमुकी के चंडेलों को हराया, गुजरात के चालुक्यों को हराया और कन्नौज से के Raja Jaichand से उसका 36 का आंकड़ा रहा। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पृथ्वीराज चौहान की वो चार गलतियां या चार मिस्टेक्स क्या थी जिसके वजह से ग्यारह सौ बिरानवे के तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की हार हुई और भारतवर्ष को एक लंबे समय तक गुलामी का दंश झेलना पड़ा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Raja Jaichand और पृथ्वीराज चौहान के रिलेशनशिप के बारे में। Raja Jaichand कन्नौज के बहुत ही शक्तिशाली राजा थे और उन्होंने अपनी सुपीरियरिटी साबित करने के लिए एक राजसूय यज्ञ का आयोजन किया, जिनमें उन्होंने देश विदेश के सभी राजाओं को आमंत्रित किया, बट पृथ्वीराज चौहान ने उस संयोजन में शामिल होने से मना कर दिया। तो जब पृथ्वीराज चौहान ने उस आयोजन में शामिल होने से मना कर दिया तो इसका सीधा मतलब निकलता है कि वो Raja Jaichand की सुपीरियरिटी को एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो इस वजह से राजा नाराज हुए और उनकी पृथ्वीराज चौहान से दुश्मनी शुरू हो गई। Raja Jaichand की बेटी संयोगिता, जो कि पृथ्वीराज चौहान के वेलर और इस साहस को काफ़ी पसंद करती थी, उनको मन ही मन प्यार करने लगे। तो जब ये बात Raja Jaichand को पता चली तो वो काफ़ी परेशान हुए और पृथ्वीराज चौहान से अपना अपमान का बदला लेने के लिए उन्होंने एक स्वयंवर का आयोजन किया, जिसमें उन्होंने देश विदेश के सभी राजाओं को आमंत्रित किया, बट पृथ्वीराज चौहान को आमंत्रण नहीं किया।
उसकी जगह पे पृथ्वीराज चौहान का एक पुतला बना के रखा और स्वयंवर आरंभ कर दिया। तो स्वयंवर में संयोगिता ने किसी राजा को सिलेक्ट नहीं किया और पृथ्वीराज चौहान के पुतले को ही वरमाला पहनाया। इसी दरमियान, इसी बीच में Muhammad Gori, जो कि गुरीद डायनेस्टी के किंग थे, उन्होंने पृथ्वीराज चौहान के साम्राज्य पे हमला किया। उनके बॉर्डर पे जो कि तराइन के पास है, भटिंडा के पास है, वहाँ पे हमला किया और इनके एक फोर्ट पे अपना कब्जा जमा लिया। ये बात जब पृथ्वीराज चौहान को पता चली तो वो काफ़ी गुस्सा हो गए और उन्होंने तीन लाख घुड़सवार और तीन हज़ार हाथी के साथ हमला किया और स्टार्ट होता है तरायन का प्रथम युद्ध। तरायन का प्रथम युद्ध
जो ग्यारह सौ इक्यानवे में Muhammad Gori और पृथ्वीराज चौहान के बीच में लड़ा।
लड़ाया गया था, जो कि पंजाब के पास है। तो इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की डिसाइसिव जीत हुई और Muhammad Gori काफ़ी जख्मी हो गए। उसके सेवक कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसको अपने घोड़े पे बैठा के लेके भाग गए। पृथ्वीराज चौहान गौरी का पीछा करना चाहते हैं, थे एंड उनको ख़त्म करना चाहते, बट इसी बीच उनको पता चलती है कि संयोगिता का स्वयंवर हो रहा है, तो वो अपने 100 सैनिक को लेके उसके स्वयंवर में पहुंचते हैं और वहीं से वो संयोगिता को उठाते हैं और वहां से उसको लेके दिल्ली आ जाते हैं। दिल्ली आने के बाद वो संयोगिता से अपना विवाह रचाते हैं। तो इस बात से जयचंद अब काफ़ी गुस्से में रहते हैं। तो इसी बीच Muhammad Gori गजना पहुंचते हैं और वहां पे जाके उन्होंने अपनी तराइन के प्रथम युद्ध में जो उनको हार मिली, जो बेइज्जती हुई, उनका बदला लेने का प्लान बनाते हैं। Muhammad Gori गजना पहुंच गए। उन्होंने अपने हार के बदला लेने के लिए तैयारियां शुरू कर दी। उन्होंने एक लाख बीस हज़ार अफगान, तजिक और टर्किक हॉर्समैन, जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग लोग थे, कुछ महीनों में उन्होंने सबको इकट्ठा किया, सबको प्रिपेयर किया और वो चाहमना किंगडम के तरफ कूच करते हैं, मुल्तान और लाहौर होते हुए। उनको जम्मू के राजा विजयराज ने भी सपोर्ट किया। इसी दरमियान पृथ्वीराज चौहान के पास कोई भी एलाई नहीं बचा, क्योंकि उस दरमियान सारे हिंदू राजा आपस में लड़ रहे थे और पृथ्वीराज चौहान की काफ़ी लोगों से लड़ाई, चालुक्यों से लड़ाई, चंडेलों से लड़ाई या कन्नौज के Raja Jaichand से लड़ाई भी हो चुकी थी। दोस्तों, अगर कुछ हिस्टोरियन की बात माने तो ऐसा कहा जाता था कि Raja Jaichand ने Muhammad Gori को इनवाइट किया था पृथ्वीराज चौहान के राज पे हमला करने के लिए। तो तराइन के ज़मीन पे वापस पहुंचते हैं Muhammad Gori और इन्होंने अपना खेमा उधर डाल दिया। इधर पृथ्वीराज चौहान को जब ये बात पता चलती है तो वो अपने 30 लाख सैनिक के साथ वहाँ पहुँचते हैं, जिनमें उनके आर्मी के हेड भी होते हैं, सब लोग होते हैं। तो वो वहाँ पहुँचे। तो वहाँ पहुँचने के बाद उन्होंने Muhammad Gori को एक चेतावनी दी कि आप वापस गजना वापस चले जाए तो आपकी जान को बख्श दिया जाएगा। तो इस Muhammad Gori ने एक चाल चली जिसमें उन्होंने पृथ्वीराज चौहान के पास संदेश भिजवाया कि मैं अपने भाई के पास खबर भेजता हूँ गजना, जब तक उनका कुछ रिप्लाई नहीं हो जाता हम स्टे करेंगे, हम युद्ध नहीं करेंगे और उनका रिप्लाई आते ही मैं वापस गजना चला जाऊंगा। पृथ्वीराज चौहान इस बात में आ गए और उनके बातों में फंस गए। लेकिन Muhammad Gori ने एक चाल चली जिसमें उन्होंने दस दस हज़ार के सैनिकों को चारों तरफ पृथ्वीराज चौहान के खेमे को घेरने की तैयारी की। उन्होंने अपने कैंप में मशाल जलती हुई छोड़ दी और दस दस हज़ार सैनिक से जंगल की ओर होते हुए पूरी रात भर कूच किए और सुबह जैसे ही सुबह हुआ उन्होंने हमला बोल दिया। इस समय पृथ्वीराज चौहान का कोई भी सैनिक युद्ध के लिए तैयार नहीं था, सब अपने नित्य क्रिया से निपट रहे थे या पूजा पाठ में लगे हुए थे। उसी समय हमला बोल दिया और हमला बोलने के बाद एक बार मार के आते थे और फिर वापस भाग जाते थे। फिर भी शुरुआत में जैसे ही पृथ्वीराज चौहान ने अपने आर्मी को अरेंज किया तो उनकी जीत हो रही थी, लेकिन जैसे ही उनकी जीत हो रही थी कुछ सैनिकों ने सोचा कि हम आगे जाके Muhammad Gori पे हमला करेंगे, तो कुछ सैनिक अपना फ्लैंक तोड़ के आगे गए और उस पर हमला बोल दिया। तो इस वजह से पृथ्वीराज चौहान का जो आर्चर था वो उस पर हमला नहीं कर सकते थे। लेकिन जैसे ही वो दौड़े उन पे तो उन्होंने सबका काम तमाम कर दिया। Muhammad Gori का जो रिजर्व फोर्स जब हमला किया तो पृथ्वीराज चौहान की आर्मी बुरी तरह से हार गई। पृथ्वीराज चौहान अपने हाथी से उतरकर अपने घोड़े पे बैठे और युद्ध का रणभूमि छोड़ के भागने लगे। घेर लिया गया और उनका, उनको मार दिया गया। दोस्तों कुछ हिस्टोरियन, अब बात करते हैं हम दोस्तों की ऐसी चार क्या गलतियां थी जिसके वजह से पृथ्वीराज चौहान की हार हुई। तो दोस्तों पहला मिस्टेक जो पृथ्वीराज चौहान ने नज़रअंदाज किया, जो बात वो था, उन्होंने तराइन के प्रथम युद्ध को जस्ट अ फ्रंटियर वार लिया कि एक छोटा सा वार है जिसको उन्होंने भाव नहीं दिया। उनको पता था कि Muhammad Gori फिर से हमला करेगा, तो इस वार को जो उन्होंने हल्के में लिया, Muhammad Gori दोबारा हमला करेगा। तो पहली गलती ये है कि आप अपने दुश्मन को कभी कम ना आके। दूसरी गलती ये हुई कि जब पृथ्वीराज चौहान को पता था कि Muhammad Gori पुनः हमला करेगा, तो वन ईयर में इन्होंने कोई भी कोई भी प्रिपरेशन नहीं करे। ये संयोगिता के प्यार में पड़े रहे और अपने आर्मी पे कुछ ध्यान नहीं दिया और साथ का साथ कोई भी प्रिपरेशन नहीं करा, आर्मी टैक्टिक्स नहीं करा। तीसरी सबसे बड़ी गलती जो पृथ्वीराज चौहान ने करी, जब ये द्वितीय युद्ध के लिए, तराइन के द्वितीय युद्ध के लिए गए, तो सबने, सब राजपूतों ने, जितने सैनिक थे सब अभी अपने बच्चे और बीवियों के साथ गए। पृथ्वीराज चौहान भी संयोगिता को लेके युद्ध में गए। ये सब ये थी कि जब उन्होंने इसकी बात मान ली, कि Muhammad Gori की बात मान ली कि और युद्ध का विराम किया, वो गलती नहीं। और उन्होंने एक टैक्टिकल वार का कुछ भी फ़ायदा नहीं उठाया, उन्होंने कोई प्लानिंग नहीं करी कि कैसे वार जीतना है। तो इन सब गलतियों की वजह से भारतवर्ष एक हज़ार साल की गुलामी को झेले हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं पृथ्वीराज चौहान की मौत के बारे में। दोस्तों, इस मैटर में सब हिस्टोरियन का अलग-अलग राय है। कुछ लोग ये कहते हैं कि युद्ध में ही पृथ्वीराज चौहान को जब पकड़ लिया गया तो युद्ध में ही मार दिया गया। संयोगिता के साथ Muhammad Gori ने रेप किया और शादी की, और जब Muhammad Gori भारत छोड़ के गए तो उसके बाद उनके सेवक कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि गुलाम वंश का स्थापना किया, उन्होंने भी उसका रेप किया और शादी की। कुछ लोग की बात माने तो Muhammad Gori ने पृथ्वीराज चौहान को पकड़ के फिर से अजमेर का राजा बनाया और उनके बाद पृथ्वीराज चौहान ने उनके खिलाफ बगावत की, जिसमें उसका मारे। तो और एक फिक्शनल स्टोरी है जिसमें ये रासों के हिसाब से Muhammad Gori ने पृथ्वीराज चौहान को गजना लेके गए और उनको अंधा बना दिया गया। और ये बात जानने के बाद चंदबरदाई, जो कि एक पोइट थी उस समय काल का, वो गजना ट्रेवल किया और उन्होंने Muhammad Gori को ये बताया कि पृथ्वीराज चौहान को शब्द भेदी बाण आता है, वो अंधा रहते हुए भी किसी भी बाँध को भेद सकते हैं। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि पृथ्वीराज चौहान को शब्दभेदी बाण आता है। तो उन्होंने कहा कि पृथ्वीराज चौहान से आर्चरी देखा जाए, तो उन्होंने पृथ्वीराज चौहान को तीर दिया और बोला कि ये अपना आर्चरी दिखाए। तो चंदबरदाई ने कहा कि मैं उसको निशाना का जगह बताऊंगा। तो उन्होंने एक कविता में बोली कि चार बस चालीस गज अष्ट उंगल प्रधान तापे है सुल्तान मत चूक चौहान। ये बात सुनते हैं पृथ्वीराज चौहान ने अपना निशा, निशाना साधा और सीधा Muhammad Gori के सीने में अपना बाण मारा और बाद में चंदबरदाई को भी मार दिया और खुद को भी मार लिया। दोस्तों, ये एक फिक्शनल स्टोरी है, इसका कोई भी हिस्टोरिकल प्रूफ नहीं है, क्योंकि हम जानते हैं कि पृथ्वीराज चौहान के मृत्यु के बाद भी कम से कम दस साल तक Muhammad Gori ने शासन किया है। धन्यवाद दोस्तों।